कि कैलकुलेशन थोड़ा हैवी हो सकता है इसमें, या थोड़ी सी क्रिटिकल थिंकिंग आपको डेवलप करनी पड़ेगी। लेकिन सबसे पहला अपना काम क्या है? सबसे पहला काम है इस रिकर्सिव रिलेशन को क्या करना, सॉल्व करना। Two plus root three C one minus C two that is equal to two. तो हम क्या कर रहे हैं, इंटीजर्स को ऐड कर रहे होंगे वहां पे, तो जो एक पूरा एक्सप्रेशन आएगा वो भी एक इंटीजर आएगा। हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? सबसे पहले आप सभी को सुबह का प्यार भरा नमस्कार, और उम्मीद है कि आप जहां भी होंगे बहुत अच्छे होंगे, व्यस्त होंगे, मस्त होंगे और अपनी rmo की प्रिपरेशन को बहुत ही अच्छे से कर रहे होंगे, ठीक है। और जैसा कि आप सभी लोग को पता है कि पीडब्ल्यूबी आप ले के लिए एक डेली चैलेंज सीरीज लेके आया है, जिसमें हम रोज ही आपको नई नई प्रॉब्लम से रूबरू करवाएंगे और रोज टॉपिक भी अलग होगा। आज का जो अपना टॉपिक है वो है recurrence, ठीक है। इस टॉपिक की सबसे खास बात यह होती है कि ये जो टॉपिक है किसी भी Olympiad एग्जाम में, चाहे वो चाइनीज Olympiad हो, चाहे ब्रिटिश Olympiad हो, चाहे पीएमओ हो, चाहे रशियन Olympiad हो, या और भी बहुत सारे एग्जाम, हर एग्जाम में इस टॉपिक का अपना एक अलग भौकाल है, ठीक है। और आज इसकी कुछ प्रॉब्लम्स को मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। अगर आपको कोई भी दिक्कत आती है इन प्रॉब्लम्स को समझने में तो आप कमेंट के जरिए आप हमें बता भी सकते हैं, हम वापस से कोशिश करेंगे आपकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने का, ठीक है। और एक और बात बता दूं इस टॉपिक के बारे में, इस टॉपिक के बारे में एक खास बात और है कि इसके जो सॉल्यूशंस होते हैं, इस टॉपिक पे जो क्वेश्चंस बनते हैं उनके जो सॉल्यूशंस होते हैं और टॉपिक्स की तरह लाइक नंबर थियरी या ज्योमेट्री या कॉम्बिनेटरिक्स बहुत लेंदी सॉल्यूशंस नहीं होते हैं, ठीक है। हाँ, थोड़ी सी एक बात जरूर होती है कि कैलकुलेशन थोड़ा हैवी हो सकता है इसमें, या थोड़ी सी क्रिटिकल थिंकिंग आपको डेवलप करनी पड़ेगी, बट उनसे कंपैरेटिवली बाकी टॉपिक से इनके जो सॉल्यूशंस होते हैं वो थोड़े छोटे होते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन जो आपका है वो पीएमओ 2015 का बहुत ही शानदार क्वेश्चन। आपको इस क्वेश्चन में सबसे पहले तो आप एक काम करो, इस वीडियो को पॉज करो और खुद सोचो कि इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है, क्या अप्रोच होनी चाहिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, ठीक है। पॉज करो और फिर लग जाओ इस क्वेश्चन पे, ठीक है। और अगर देखा जाए इसमें, इस क्वेश्चन की सबसे खास बात क्या है कि इसमें आपको एक रिकर्सिव रिलेशन दिया हुआ है, और ये रिकर्सिव रिलेशन कैसा है, अगर इस रिलेशन के बारे में मैं कमेंट करूं तो कैसा है। सबसे पहली बात तो ये होमोजीनियस है, ठीक है। सबसे पहली बात ये होमोजीनियस है। दूसरी बात, इसके सारे कोफिशिएंट्स कैसे हैं, कांस्टेंट हैं, तो कांस्टेंट कोफिशिएंट, ठीक है। और, और क्या बोल सकता हूं, और इसकी डिग्री कितनी है, टू, तो सेकेंड डिग्री की ये एक होमोजीनियस रिकर्सिव रिलेशन आपको दिया हुआ है, ठीक है। और बोल क्या रहा है कि find an odd prime factor of A two zero one five. तो अगर मुझे ए टू जीरो वन फाइव का एक ऑड प्राइम फैक्टर जानना है तो सबसे पहले मुझे ए टू जीरो वन फाइव पता होना चाहिए, या ए टू जीरो वन फाइव का कोई एक डिवाइजर भी हो तो अपना काम हो सकता है, ऐसा सोच सकते हैं। लेकिन सबसे पहला अपना काम क्या है? सबसे पहला काम है इस रिकर्सिव रिलेशन को क्या करना, सॉल्व करना। अब मुझे पता है कि अगर ये सेकेंड डिग्री है तो अपने को दो कंडीशंस भी दी हुई होंगी, ठीक है। तो दिया भी हुआ है यहाँ पे ए नॉट की वैल्यू आपको वन दी हुई है और ए वन की वैल्यू क्या दी हुई है, टू, ठीक है। तो सॉल्व करते हैं सबसे पहले, ठीक है, सबसे पहले इसको सॉल्व करते हैं। लेकिन सॉल्व करने से पहले एक चीज और दिमाग में आपको रखना पड़ेगा कि rmo के जो क्वेश्चंस होते हैं, जब आप rmo का क्वेश्चन लिखने जा रहे हैं, rmo का एग्जाम लिखने जा रहे हैं, तो सबसे खास बात यह होती है कि आपको सोल्यूशन पता है, आंसर पता है, सिर्फ इतने से आपका काम नहीं होने वाला है। आपको उस सोल्यूशन को एक प्रॉपर फॉर्मेट में लिखना पड़ेगा आपको, क्योंकि अगर आपको फुल मार्क्स पाने हैं तो आपको एक फॉर्मेटिंग जरूर ही फॉलो करनी पड़ेगी। तो चलिए उसी फॉर्मेटिंग के साथ मैं आपको एक क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा। सबसे पहले अपने को क्या दिया हुआ है, given, given a naught is equal to one, a one is equal to two, ठीक है। और साथ ही साथ अपने को एक रिकर्सिव रिलेशन दिया हुआ है, a n is equal to four a n minus one minus a n minus two is equal to zero, sorry four a n is equal to four a n minus one minus a n minus two. मैं सबको क्या कर रहा हूं, एक साइड लेके आ रहा हूं। A n is equal to a n minus four a n minus one plus a n minus two, इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो। अब जल्दी से बता दीजिए कि इसका कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन क्या होगा, the corresponding, the corresponding characteristic equation, ठीक है। करस्पॉन्डिंग कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन क्या हो जाएगी आपके लिए, x square minus four x plus one equal to zero, ठीक है। अब इस इक्वेशन के मुझे रूट्स जानने होते हैं, इस इक्वेशन के मुझे क्या जानने होते हैं, रूट्स जानने होते हैं। तो इस इक्वेशन के रूट्स क्या आ जाएंगे, by using quadratic formula, by using quadratic formula, by using quadratic formula इस इक्वेशन के रूट्स क्या आ जाएंगे, x is equal to plus four, ठीक है, minus plus minus under root b square minus four a c, मतलब ट्वेल्व एंड बाई टू, तो बोल सकता हूं two plus minus root three. मैंने अल्फा ले लिया टू प्लस रूट थ्री को, let alpha is equal to two plus root three and beta is equal to two minus root three, ठीक है। तो अपना सोल्यूशन क्या होगा, इसको मैंने थोड़ी देर के लिए नाम दे दिया है one. Hence solution of equation one, general solution इसका क्या हो जाएगा, सॉरी यहां पे जनरल सोल्यूशन होगा, general solution of equation one क्या हो जाएगा, a n is equal to c one alpha power n plus c two beta power n. ये बात समझ आ रही है? और अगर ये बात समझ आ रही है तो यहां से आगे हम क्या करने वाले हैं, अपने को ए एन मिल गया है, ठीक है, अपने को ए एन मिल गया है। ए एन की वैल्यू क्या है, c one alpha power n plus c two beta power n. इसको मैंने नाम दे दिया इक्वेशन टू, ठीक है। अब इसके बाद से मुझे दो कंडीशंस दी हुई हैं और अपने पास दो आर्बिट्री कांस्टेंट्स भी आ रहे हैं। इन दोनों आर्बिट्री कांस्टेंट्स की वैल्यू मुझे जानना है, तो सबसे पहले सिंस ए नॉट की वैल्यू क्या दी हुई है, ए नॉट की वैल्यू अपने को दी हुई है वन, तो since a naught is equal to one, put n equal to one in equation two. N की वैल्यू मैंने क्या कर दिया, वन रख दिया इक्वेशन टू में, तो मुझे ए नॉट क्या मिल जाएगा, ए नॉट मिल जाएगा c one plus c two that is equal to one, implies c one plus c two की वैल्यू क्या आ गई, वन के इक्वल, ठीक है। अगला क्या है, ऑल्सो, ऑल्सो ए नॉट क्या दिया हुआ है, ए वन, ए वन क्या दिया हुआ है अपने पास, ए वन टू दिया हुआ है, तो put n equal to two in equation two. N की वैल्यू मैंने क्या रखा, वन रखा, n equal to one in equation, sorry यहां पे जीरो होगा, put n equal to one in equation two, तो हमें क्या मिल जाएगा, a one is equal to c one alpha plus c two alpha. इसका मतलब c one alpha plus c two alpha की वैल्यू क्या हो जाएगी, ए वन की वैल्यू अपने को दी हुई है टू, तो सी वन अल्फा की जगह रख दिया टू प्लस रूट थ्री और प्लस सी टू बीटा की जगह रख दिया टू माइनस रूट थ्री, इसकी वैल्यू क्या आ गई अपने को टू। यहां से मैं इन दोनों से टू कॉमन लूंगा तो मुझे मिलेगा c one plus c two, और इन दोनों से मैं रूट थ्री कॉमन लूंगा तो मुझे मिल जाएगा c one minus c two equal to two. इसके बाद मैं क्या कर सकता हूं, इसके बाद मुझे पता है कि since C1 plus C2 is equal to one, C1 और C2 की वैल्यू, C1 plus C2 की वैल्यू क्या है, वन है, तो मैंने यहाँ पे सब्स्टिट्यूट किया तो मुझे मिल गया two plus root three C one minus C two that is equal to two. Two से टू कैंसिल आउट, मुझे मिल गया C one minus C two की वैल्यू जीरो, तो C one is equal to C two. इसको नाम दे दो इक्वेशन थ्री और इसको नाम दे दो equation four. By three and four, by three and four मुझे क्या मिल जाएगा, C one equal to C two equal to one by two. मतलब सी वन और सी टू की वैल्यू मुझे क्या मिल गई, वन बाई टू। अगला काम क्या है अपना, अगला काम यह है put now put C one equal to C two equal to one by two in equation two. तो हमें क्या मिल जाएगा, एन की value alpha power n plus beta power n by two that is equal to alpha है two plus root three power n plus beta क्या है अपने पास, बीटा है two minus root three power n by two. अपने को मिल गया एन। अब मेरा क्वेश्चन कहना क्या चाहता है, अब मेरा क्वेश्चन ये कहना चाहता है कि मुझे चाहिए find an odd prime factor of A two zero one five. A two zero one five का मुझे क्या चाहिए, एक ऑड प्राइम फैक्टर चाहिए, ठीक है। इसके लिए मुझे ए टू जीरो वन फाइव चाहिए, बट ये एक बहुत बड़ा टास्क हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे अल्फा और बीटा इन दोनों का पावर अगर मैं टू जीरो वन फाइव एन की जगह टू जीरो वन फाइव रखूं तो थोड़ा सा मुश्किल होगा। थोड़ा सा कैसा हो जाएगा, ये मुश्किल होगा, थोड़ा क्या बहुत ही ज्यादा मुश्किल होगा। तो इसके बारे में मुझे कुछ और सोचना चाहिए। मैं क्या देख रहा हूं कि अगर मैं अल्फा और बीटा, अल्फा और बीटा इन दोनों को मल्टीप्लाई करता हूं तो अल्फा और beta two plus root three and two minus root three मिलके क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा, ठीक है। और मुझे साथ साथ ये भी पता है कि इसकी मतलब यहाँ पे क्या दिया हुआ है, एक रूट थ्री दिया हुआ है। तो अगर मैं बाय यूजिंग बाइनोमियल एक्सपेंशन इन दोनों को ऐड करता हूं तो ऐड करने के बाद सिर्फ जो इवन बाइनोमियल कोफिशिएंट्स वाली टर्म्स होंगी वो बचेंगी आपके पास, और हर जगह जो रूट थ्री का पावर आएगा वो क्या आएगा, इवन आएगा। और उस वजह से इवन आने की वजह से सारी टर्म्स क्या हो जाएँगी, इंटीग्रल हो जाएँगी, और इंटीग्रल होने की वजह से जो पूरा एक्सप्रेशन आएगा वो अपने आप में एक इंटीजर होगा, ठीक है। तो मैं ऐसा भी सोच सकता हूं कि alpha power m plus beta power m ये क्या होगा, एक इंटीजर होगा, ठीक है। दो चीजें पता है मुझे इसके बारे में। और तीसरी चीज क्या है कि अगर मैं, मुझे पता है कि x power k plus y power k और k एक ऑड इंटीजर हो, अगर इसको डिवाइड करता हूं, अगर मैं इसको डिवाइड करता हूं x plus Y से तो ये पूरा पूरा डिवाइड हो जाता है, ठीक है। तो इन तीन चीजों का यहां पे मैं यूज कर सकता हूं। तो मैंने क्या किया, एक क्लेम कर दिया। अपना क्लेम क्या है, एक यहां पे मैं क्लेम करूंगा और अपना क्लेम क्या होगा, यहां पे मैं ये बोल सकता हूं कि अगर, अगर जैसे मैं क्या कर रहा हूं कि एक ऑड इंटीजर ले रहा हूं, if m is an odd integer, अगर m क्या है, एक ऑड इंटीजर है, ऑड के साथ साथ मुझे क्या बोलना पड़ेगा, यहां पे पॉजिटिव भी बोलना पड़ेगा, such that an is not equal to zero, then an divides a m x. मैंने क्लेम किया हुआ है कि अगर m अपना एक ऑड पॉजिटिव इंटीजर है और an non zero है तो an divide करेगा a m n को, an divide करेगा a m n को। और मैं पहले बता चुका हूं कि ये थॉट मेरे मन में क्यों आया, इसका रीजन ये है कि अगर मैं अल्फा और बीटा, इसको मैंने टू प्लस रूट थ्री को अल्फा माना हुआ है, टू माइनस रूट थ्री को बीटा माना हुआ है, अगर मैं इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करता हूं तो मुझे वैल्यू क्या मिलेगी, वन मिलेगी, ठीक है। और अगर इस एक्सप्रेशन की, ये जो न्यूमरेटर में एक्सप्रेशन आ रहा है, अगर इसकी वैल्यू कैलकुलेट करने जाऊं बाय यूजिंग बाइनोमियल एक्सपेंशन तो मुझे हमेशा ही एक इंटीजर मिलेगा। उसका रीजन ये है कि two plus root three power n और two minus root three power n दोनों को बाइनोमियल एक्सपेंशन से मैं क्या करूंगा, सबसे पहले एक्सपेंड करूंगा बाइनोमियल थ्योरम यूज करके, और जब ऐड करूंगा तो सिर्फ मुझे इवन बाइनोमियल कोफिशिएंट्स वाली टर्म उस एक्सप्रेशन में बचेंगी, ठीक है। और हर जगह रूट थ्री का पावर क्या होगा, इवन होगा। तो हम क्या कर रहे हैं, इंटीजर्स को ऐड कर रहे होंगे वहां पे, तो जो एक पूरा एक्सप्रेशन आएगा वो भी एक इंटीजर आएगा, ठीक है। तो यहां से मेरे मन में थॉट आया कि क्या मैं ऐसा कुछ सोच सकता हूं, तो बिल्कुल देखते हैं क्या होता है। तो m एक ऑड इंटीजर है तो a n divides a m n। तो मैं सबसे पहले क्या रखता हूं, since a m n upon a n, a m n upon a n क्या हो जाएगा अपने पास, alpha power m n plus beta power m n upon alpha power n plus beta power n, यही होगा, ठीक है। आगे alpha power n power m plus beta power n power m upon alpha power n plus beta power n, और इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, alpha power n m minus one minus alpha power n m minus two beta power n, ठीक है, plus alpha power n m minus three beta power n का square and so on. Last में क्या आ जाएगा अपने पास, minus alpha power n and beta power n power में m minus टू, ठीक है। और उसके बाद आ जाएगा अपने पास बीटा पावर एन और पावर में एम माइनस वन, ठीक है। अब मुझे क्या पता है, यहां से मुझे क्या दिख रहा है, alpha power A M N upon A N की वैल्यू मुझे कुछ ऐसी दिख रही है। अब हर जगह अल्फा और बीटा का मल्टीप्लीकेशन दिख रहा है, तो यहां से मैं क्या बोल सकता हूं, यहां से मैं बोल सकता हूं कि सिंस तो लिखा हुआ है पहले, सिंस ऐसा and and alpha into beta is equal to one implies A M N upon A M की वैल्यू क्या आ जाएगी, A M N upon A M की वैल्यू आ जाएगी alpha power M N minus one plus beta power M N minus one. और ये मुझे पता है कि ये हमेशा इंटीजर होगा, ठीक है, ये हमेशा इंटीजर होगा for all belongs to Z since alpha power k plus beta power k belongs to integer for all k belongs to Z plus, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि अपना am किसको डिवाइड करेगा, A A N, sorry A N, अपना ए एन किसको डिवाइड करेगा, ए एम एन को, ठीक है। अपना ए एन किसको डिवाइड करेगा, ए एम एन को, इंप्लाइज our claim is, ठीक है। यहां तक पहुंच गए, अपना क्लेम जो है अपना वो एकदम बिल्कुल सही है। अब मैं क्या कर सकता हूं इस प्रॉब्लम में, सबसे पहले मैंने इस प्रॉब्लम को कहां से स्टार्ट किया था, सबसे पहले मैंने इसकी कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन लिखी। इस इक्वेशन को लिखने के बाद मैंने जनरल सॉल्यूशन लिखा, एन को लिखा, एन को लिखने के बाद a not equal to one, a one equal to two की हेल्प से मैंने सी वन और सी टू की वैल्यू निकाली और फाइनली मुझे क्या मिल गया, फाइनली मुझे मिल गया ए एन। ए एन की वैल्यू क्या आई अपने पास, alpha power n plus beta power n by two, where alpha is equal to two plus root three and beta is equal to two minus root three, ठीक है। उसके बाद मैंने क्लेम किया कि अगर m एक ऑड पॉजिटिव इंटीजर है और n non zero है तो n जो होगा वो a m n को डिवाइड करेगा। और by using the fact that alpha into beta is equal to one and alpha power k plus beta power k will be an integer for any positive integer k, इन दोनों फैक्ट को यूज करके मैंने इसको प्रूव कर दिया। अब आगे मुझे पता है मुझे ए टू जीरो फाइव के बारे में जानना है, ए टू जीरो वन फाइव के बारे में जानना है। अब मुझे पता है कि since two zero one five is equal to five into two zero Five into four zero three, five into four zero three. तो मैं क्या बोल सकता हूं कि ए फाइव किसको डिवाइड करेगा, ए टू जीरो वन फाइव को, ए टू जीरो वन फाइव को डिवाइड करेगा। एंड ए फाइव की वैल्यू क्या होगी, ए फाइव की वैल्यू होगी alpha power five plus beta power five by two. Alpha क्या है अपना, two plus root three power five and beta क्या है, टू माइनस रूट थ्री, ये हो जाएगा two minus root three power five by two. अब मैं इन दोनों को ऐड करने जा रहा हूं, इन दोनों को ऐड करूंगा तो मुझे मिलेगा two into five C zero, five C zero two power five plus five C two, two power three and root three का square plus five C four two into root three का पावर फोर अपॉन में टू आ जाएगा। टू से टू कैंसिल आउट, इसकी वैल्यू हो जाएगी two power five thirty two plus ten into eight eighty into three two forty और plus five C four five into two ten और टेन इंटू नाइन नाइनटी। ठीक है, इन सबको ऐड करने के बाद मुझे क्या मिलेगा, two forty plus ninety three thirty three sixty two और थ्री सिक्सटी टू को मैं क्या लिख सकता हूं, टू इंटू वन एट्टी वन। मुझे पता है वन एटी वन कैसा है, एक ऑड प्राइम नंबर है। तो इसका मतलब क्या हो गया कि one eighty one is a, is a possible answer. ठीक है, इज अ पॉसिबल आंसर। तो कुछ ऐसी थी ये प्रॉब्लम पीएमओ की, बहुत ही शानदार प्रॉब्लम थी। हमने क्या किया, एक बार फिर से रिकैप करता हूं इस प्रॉब्लम को। अपने को एक रिकर्सिव रिलेशन दिया हुआ था। अब वो जो रिकर्सिव रिलेशन है वो होमोजीनियस इक्वेशन है, सेकेंड ऑर्डर की इक्वेशन है और कांस्टेंट कोफिशिएंट दिए हुए हैं। और ऐसी इक्वेशंस को हम सॉल्व कैसे करते हैं, सबसे पहले कैरेक्टरिस्टिक फंक्शन लिखते हैं, उसके बाद से जो भी रूट्स आते हैं, मान लो अल्फा और बीटा इसके रूट्स आए तो अपना एन क्या हो जाएगा, C one alpha power n plus C two beta power n, where C one and C two are arbitrary constants, arbitrary constants. ठीक है, आर्बिट्री कांस्टेंट्स हैं। यहां से मुझे दो कंडीशंस दी हुई है, ए नॉट की वैल्यू वन दी हुई है, ए वन की वैल्यू टू दी हुई है। मैंने एन की वैल्यू जीरो रखा एक बार तो मुझे एक इक्वेशन मिली C one plus C two equal to one, N की वैल्यू वन रखा तो मुझे एक इक्वेशन मिली C one is equal to C two. दोनों को एक साथ सॉल्व किया तो मुझे क्या मिला, सी वन और सी टू की वैल्यू वन बाई टू। इसलिए मुझे एन क्या मिल गया, एन मिल गया अपने को alpha power n plus beta power n by two. अब अपना टास्क ये था कि अगर मैं एन की जगह टू जीरो वन फाइव रखूं तो मुझे इतनी बड़ी पावर टू प्लस रूट थ्री की कैलकुलेट नहीं कर सकते। तो हमने क्या किया, एक बार ये देखा कि अगर मैं अल्फा और बीटा को आपस में मल्टीप्लाई कर रहा हूं तो ये वन के इक्वल आ रहा है। अगर मैं बाय यूजिंग बाइनोमियल एक्सपेंशन इसको लिखता हूं, अगर बाइनोमियल एक्सपेंशन यूज करके लिखता हूं तो मुझे सिर्फ ऑड इवन कोफिशिएंट्स वाले टर्म बचेंगे, ठीक है। इन दोनों को जब मैं ऐड करूंगा बाइनोमियल एक्सपेंशन से तो सिर्फ इवन कोफिशिएंट्स वाले टर्म्स बचेंगे और मुझे पता है हर जगह रूट थ्री का जो पावर आएगा वो इवन आएगा। इस वजह से ये चीज कंफर्म हो गई कि इसको ऐड करने पे अपने को इंटीजर मिलने वाला है, इसलिए मैंने क्लेम कर दिया कि अगर m एक ऑड पॉजिटिव इंटीजर है तो जो अपना an है वो a m, a m n को डिवाइड करेगा। और इन दोनों फैक्ट को यूज करते हुए मैंने क्या किया, अपने क्लेम को प्रूव किया और उसके बाद से मुझे 2015 कैसा दिख रहा है, 5 इंटू फोर जीरो थ्री, इसका मतलब ए फाइव जो है वो ए टू जीरो वन फाइव को क्या करेगा, डिवाइड करेगा। यहां से मैंने ए फाइव की वैल्यू निकाली, ए फाइव की वैल्यू मिली मुझे 362, जिसको मैं फैक्टराइज कर सकता हूं टू इंटू वन एट वन। तो 181 क्या हो जाएगा, एक ऑड प्राइम इंटीजर है ये, इसलिए अपना एक पॉसिबल आंसर आएगा। ठीक है बच्चों, अगर इस प्रॉब्लम में कोई भी आपको समस्या होती है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, हम वापस से आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन ब्रिटिश मैथमेटिक्स Olympiad 2015 का ये क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है the first term x one of a sequence is 2014। ठीक है, स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करना। जैसा कि पहले ही मैंने बताया था कि जब भी कोई नई प्रॉब्लम आपकी स्क्रीन पे आ रही है तो आपका काम यह है कि एक बार वीडियो को पॉज करें और खुद से कोशिश करें उस क्वेश्चन को सॉल्व करने की। ठीक है, चलिए हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को सॉल्व करना। आपको x1 क्या दिया हुआ है, given x1 is equal to 2014। x1 की वैल्यू क्या दी हुई है, 2014, और बोला है कि each subsequent term of, of the sequence is defined in terms of the previous terms. The iterative formula, मतलब एक रिकर्सिव रिलेशन भी दिया हुआ है, वो क्या दिया हुआ है, x n plus one that is equal to root two plus one x n minus one upon में root two plus one plus x n. ठीक है, अब इसका क्या करें, आगे क्वेश्चन में बोला क्या है कि 201 फिफ्थ टर्म क्या होगा, मुझे 201 फिफ्थ टर्म फाइंड करना है। तो इस रिकर्सिव रिलेशन को हम सॉल्व कैसे करें, अपना टास्क सबसे पहला यह है कि जब तक मुझे xn नहीं मिल जाता है तब तक हम x 2015 नहीं बता पाएंगे। अब अगर ध्यान से देखा जाए तो root two plus one, root two plus one का कंजुगेट क्या होता है, रूट टू माइनस वन। अगर मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई करता हूं तो क्या आता है, वन। ठीक है, तो यहां पे मैं क्या फैक्ट यूज करूंगा, सबसे पहले क्यों कर रहा हूं ऐसा अभी क्लियर हो जाएगा कि multiplying, multiplying by root two minus one.
in RHS, multiplying and divide, sorry एक मिनट, यहाँ पे मैं क्या लिख रहा हूं, if we multiply, if we multiply and divide, divide by root two minus one in RHS, in RHS, इसको नाम दे दिया one, in RHS of equation one, we get, we get x n plus one की वैल्यू क्या मिलेगी हमें, अगर रूट टू माइनस वन से मल्टीप्लाई कर रहा हूं तो आ जाएगा x n minus one by, sorry, x n minus root two minus one, root two minus one upon में root two minus one, one plus root two minus one into one plus root two minus one into x n. बात समझ आ रही है? और अगर बात समझ आ रही है तो अपन इसको वापस से क्या लिख सकते हैं, मुझे पता है since root two minus one is equal to क्या होता है, tan pi by eight. Root two minus one की वैल्यू कितनी होती है, tan pi by eight. Hence x n plus one की वैल्यू क्या आ जाएगी, एक्स एन प्लस वन की वैल्यू आ जाएगी अपने पास x n minus tan pi by eight upon में one plus root two minus one आपने लिखा हुआ है टेन पाई बाई एट। बच्चों अगर इस एक्स, इस इक्वेशन को देखा जाए तो अगर यहाँ पे भी टेन में कोई टर्म होती तो हम टेन ए माइनस बी के फॉर्मूले से इसको लिख सकते थे। तो मैंने क्या किया यहाँ पे कि let x r plus one is equal to tan a r plus one मान लिया, ठीक है। या एक्स आर को मैं क्या लेके चल रहा हूं, let x r is equal to tan a r. तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, इंप्लाइज यहां पे क्या लिखूंगा मैं, tan a r plus one, tan a r plus one, a n plus one, that will be equal to tan a n minus tan pi by eight upon में one plus tan a n.
into tan pi by eight. ठीक है, क्या हो जाएगा ये, ये वापस से हो जाएगा tan a n plus one that will be equal to tan a n minus pi by eight के इक्वल। ठीक है, यहां तक बात समझ आ रही है। अब मैंने दोनों ही साइड को कंपेयर किया तो अपने को मिल जाएगा a n plus one is equal to a n minus pi by eight. अभी भी एक रिकर्सिव रिलेशन ही है हमारे पास। ठीक है, अभी भी अपने को क्या मिल रहा है, एक रिकर्सिव रिलेशन ही मिल रहा है। और अपने को चाहिए क्या, अपने को जाना है x two zero one five तक। ठीक है, तो अब इसका क्या करें, तो यहां पे मुझे ये दिख रहा है कि मुझे वैल्यू किसकी पता है, मुझे वैल्यू पता है x1 की। x1 की वैल्यू मुझे पता है कि 2014 है। तो यहां से मैं क्या कर सकता हूं, यहां से मैं क्या कर सकता हूं, x1 की वैल्यू मुझे पता है कि 2014 है, तो यहां से मैं क्या कर सकता हूं, अगर मैं n की वैल्यू 1 लूं, देखो यहां पे थोड़ा सा रेफर करूंगा, अगर मैं n की वैल्यू 1 लेता हूं तो यहां से मुझे क्या मिलेगा, a2 is equal to a one minus pi by eight. अगर n की वैल्यू 2 लेता हूं तो a3 is equal to क्या मिलेगा, a2 minus pi by eight, that will be again a one minus pi by eight और माइनस पाई बाई एट। तो यहां से मुझे मिल जाएगा a one minus two pi by eight. ठीक है, ये ए थ्री की वैल्यू। सिमिलरली जब n की वैल्यू 3 लूंगा, n की वैल्यू 3 लूंगा तो ए फोर मुझे मिल जाएगा a one minus three pi by eight. A four क्या मिल जाएगा, a one minus three pi by eight. अब मैं क्या देख रहा हूं कि ए फोर जस्ट यहां पे किससे मल्टीप्लाई हो रहा है, 4 से 1 कम, थ्री पाई बाई एट। अगर ये ए थ्री है तो यहां two into pi by eight आ रहा है। तो अगर मैं यहां से ए एन को क्लेम करना चाहूं तो मैं यहां से क्या क्लेम करूंगा, claim a n is equal to a n plus one is equal to a one minus n into pi by eight. ठीक है, अभी अभी हमने देखा कि for n equal to one our claim is true, for n equal to one our claim is true. उसके बाद से let n is, let our claim is true for, our claim is true for n equal to k minus one. इसका मतलब क्या हो जाएगा, k minus one रखते ही a k is equal to a one minus k minus one pi by eight. ठीक है, इसके बाद क्या करेंगे अपन, इसके बाद अपन कर सकते हैं कि अगर ये मैंने मान लिया यहाँ पे, अब आपने देख लिया कि n equal to one के लिए ये ट्रू है, n equal to k minus one के लिए मैंने मान लिया कि ये ट्रू होगा, तो for n equal to k क्या कर सकता हूं, for n equal to k, a k plus one that will be equal to क्या है अपना a k plus one, a k plus one हो जाएगा अपने पास a k minus pi by eight, a k minus pi by eight, ठीक है। और ए के है क्या अपना, ए के है अपना a one minus k minus one pi by eight minus pi by eight. तो अपने को वापस से क्या मिल जाएगा, ए के प्लस वन की value a one minus k pi by eight. Thus by principle of mathematical induction our claim is, is true for all n belongs to n, ठीक है। तो इसका मतलब यह है कि जो हमने क्लेम किया है कि a n plus one equal होगा a one minus n pi by eight के, ये हमेशा ही क्या है, ट्रू है। और अगर ये हमेशा ट्रू है तो मैं अब क्या लिख सकता हूं, यहां से मैं लिख सकता हूं a n plus one is equal to a one minus n pi by eight, ठीक है। अब फिर मैंने वापस से दोनों साइड टेन अप्लाई किया तो tan a n plus one that will be equal to tan a one minus n pi by eight, ठीक है। ये है क्या अपना, ये है अपना x n plus one, x n plus one that will be equal to tan a one minus tan n into pi by eight upon में one plus tan a one into tan n into pi by eight. अब मुझे चाहिए क्या, x two zero one five चाहिए था, तो इस इक्वेशन को मैं नाम दे देता हूं थोड़ी देर के लिए स्टार, ठीक है। तो put n is equal to two zero one four in star, तो मुझे x two zero one five क्या मिल जाएगा, x two zero one five मिलेगा। टेन ए वन मतलब हो गया अपना x one minus x one की वैल्यू है कितनी, टू जीरो वन फोर, और माइनस टेन एन की जगह क्या रखना है, two zero one four into pi by eight upon में one plus tan, tan a one मतलब वही फिर से एक्स वन, एक्स वन की वैल्यू है two zero one four into tan two zero one four pi by eight. इसकी वैल्यू आ जाएगी, अगर मैं टू जीरो वन फोर से टू उधार लूं, इससे कैंसिल आउट करा तो ये आ जाएगा One zero zero seven pi by four, मतलब ये हो जाएगा माइनस वन, तो ये आ जाएगा two zero one four plus one upon में one minus two zero one three, इसकी वैल्यू आ जाएगी two zero one five upon two zero one three और एक माइनस भी आएगा। तो ये हो गया अपना फाइनल आंसर। ठीक है, इस क्वेश्चन को एक बार फिर से रिकैप करता हूं। इस क्वेश्चन में हमने किया क्या, अपने पास दिया हुआ था एक रिकर्सिव रिलेशन। इस रिकर्सिव रिलेशन में हमें यह दिख रहा था कि अगर मैं रूट टू माइनस वन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देता हूं तो कहीं ना कहीं मैं इसको टेन का फॉर्मूला यूज करके सॉल्व कर सकता हूं, क्योंकि मुझे पता है कि रूट टू माइनस वन की वैल्यू कितनी होती है, टेन पाई बाई एट। जैसे ही मैंने रूट टू माइनस वन की जगह टेन पाई बाई एट दिखा, मुझे ऐसा लगा कि अगर एक्स एन की जगह कुछ टेन ए टाइप का कुछ होता तो मैं इसको टेन ए माइनस बी के फॉर्म में लिख सकता था। तो मैंने एक्स are को डिफाइन कर दिया टेन ए आर से, तो यहां मुझे मिल गया tan A R plus one, sorry tan A N plus one, और एक्स एन की जगह आ गया tan A N minus tan pi by eight upon one plus tan A N tan pi by eight. Tan का फॉर्मूला यूज किया, मुझे मिला tan A N plus one that will be equal to tan A N minus pi by eight. ठीक है, चलिए यहां से मुझे मिला सॉल्व करके n plus one that is equal to n minus pi by eight, but अभी भी ये एक रिकर्सिव रिलेशन ही है, इसलिए मैंने इसको फर्दर सॉल्व किया। मैंने क्लेम किया कि एन प्लस वन कैसे a one minus n pi by eight के इक्वल होगा, a n plus one a one minus n pi by eight के इक्वल होगा। मैंने एन इक्वल टू वन के लिए वेरीफाई किया, ये ट्रू है। N equal to k minus one के लिए मान लिया कि ये ट्रू होगा, और बाय यूजिंग मैथमेटिकल इंडक्शन मैंने इसे प्रूव कर दिया। अब हमारा क्लेम ट्रू है, इस वजह से मैं लिख सकता हूं a n plus one that will be equal to a one minus n pi by eight. तो tan a n plus one that is x n plus one क्या हो जाएगा अपने पास, एक्स एन प्लस वन हो जाएगा अपने पास tan a one minus tan n pi by eight, one plus tan a one tan n pi by eight. N की जगह मैंने क्या रख दिया टू जीरो वन फोर, और मुझे वैल्यू क्या मिल गई minus two zero one five upon two zero one three. ठीक है, तो I hope कि आप लोगों को ये लेक्चर, ये क्वेश्चन, जो दो क्वेश्चंस मैंने आपके साथ डिस्कस किए हैं वो बहुत ही अच्छे से समझ आया होगा। और अगर कोई भी प्रॉब्लम लगती है इन सॉल्यूशंस में तो बच्चों आप लोग मुझे कमेंट के माध्यम से बताएं। पीडब्ल्यू की पूरी टीम आपके लिए हमेशा ही अवेलेबल है। तो चलिए मिलते हैं फिर नए क्वेश्चंस के साथ, तब तक के लिए अलविदा। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। Thank you so much बेटा।